हेलो फ्रेंड्स, आदाब, मैं आपके सेवा में हाजिर हूँ कुछ खास जानकारी लेकर के। कोमा, कोमा क्या है और क्यों होता है, तो आइए इस पर डिस्कस कर लेते हैं। कोमा शब्द कोमा ग्रीक वर्ड से लिया गया है, जिसका अर्थ मीनिंग गहरी निंद्रा यानी हैवी स्लीप होता है, पर ऐसा नहीं है। Coma disorder of the unconsciousness और वेजिटेटिव स्टेज, मोस्टली ये दो प्रकार के होते हैं। पहला टेम्प्रोरी स्टेज, इसमें पेशेंट कभी भी होश अवेक में आ सकता है। सेकेंड में परमानेंट स्टेज, इसमें पेशेंट हमेशा के लिए कोमा में चला जाता है और होश वेकनेस में आने की उम्मीद नहीं रह जाती। कोमा में बॉडी तो एक्टिव रहता है बट ब्रेन पैरालाइज्ड हो जाता है, यानी सेंसरी नर्व काम करना बंद कर देते हैं और patient REM rapid eye movement और रेम स्लीप, इसमें मूवमेंट नहीं देखे जाते। इस पोजीशन में पेशेंट को कई तरह के कष्ट होते हैं, जैसे O2 सांस लेने में तकलीफ होता है, उस हालत में पेशेंट को वेंटिलेटर की आवश्यकता होती है। कोमा पेशेंट एनर्जी की खपत बहुत कम करता है, उसका इम्यूनिटी सिस्टम काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं। तो मैं doctor N Haque, H M I president, Gopalganj, Bihar, मेरे चैनल में आपका वेलकम है। इस चैनल के माध्यम से इसका कारण यानी कॉज जान लेते हैं, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पहला में serious accident, heavy injury, brain haemorrhage, depression, hypertension, brain infection जैसे ब्रेन ट्यूमर इत्यादि, sudden shock, sudden death, heavy medicine, chemotherapy, stroke, narcotic medicine यानी नारकोटिक ड्रग जैसे गंजा, अफीम, कोकीन, शराब एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब इसके कुछ खास लक्षण symptoms देख लेते हैं। कोमा में जाने वाला व्यक्ति ना बोल सकता है, ना देख सकता है, ना ही बॉडी में कोई मूवमेंट। आसपास के लोग समझ रहे होते हैं कि इनका सब कुछ नॉर्मल है, पर ऐसा नहीं है। इसमें ब्रेन का फंक्शन एकदम बंद हो जाता है। अकॉर्डिंग टू रिसर्चर, ना कोई फीलिंग, ना लाफिंग, ना ही कोई खुशी, ना ही कोई गम। इनकी दुनिया एकदम अलग थलग हो जाती है अब तक इसका कोई treatment नहीं है, ना ही कोई medicine. रिसर्च चल रहा है। हम जल्दी ही इस पहेली को सुलझा लेंगे। नई नई टेक्निक आ रहे हैं। Good bye, coming back for new information. Thanks and regards. जय हिंद, जय भारत।